हैलो गाईज, वेलकम टू लच्मीज फूडवर्ड, आज मैं अरबी के पत्तों के पकोड़े बनाने जा रही हूँ, ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं, और इसे आप मेरी वीडियो बीना इसकिप केगवे देखिएगा, तो ना तो आपके गले में खराश होगी ना पूरी वीडियो आप देखिएगा पूरे टिप्स और ट्रिक्स के साथ बताऊंगी, पत्तों को पहले आप अच्छे से लेकर धुल लिजेगा, फिर इसके बीच के भाग को, जो इसकी मोटी डंडी होती है, इसे निकाल कर अलग कर दीजेगा, बिल्कुल इस प्रकार से, इ इसे खाते हैं तो खुजली होती है, तो यह चीजों से आप बचे रहेंगे, यहां पर यह देखिए मैंने उरत की डाल ली है, इसको अच्छे से पीस लीजेगा, इसे महीनी पीसेगा, अब इसमें आधी कटोरी चावल का अटा, देखिए उतना मैंने हटा दिया है, नमक ड पाउडर और चार चंबच अमचुर पाउडर और यह एवरिष्ट का सबजी मसाला है, कोई भी ब्रेंड का हो आप डाल सकते हैं, अगर आप डालना चाहें, नहीं डालना चाहते हैं, तो आप इसकी भी कर सकते हैं, कोई जरूरी नहीं है, अच्छा मैं उरत की डाल का बना इसले हींग डालना तो बहुत जरूरी है इसके पहले भी मैंने अपने चैनल पर अरभी के पत्ते के पकोड़े बना कर दे रखे हैं तो उसे मैंने बेशन से बनाया था उसमें लैसुन प्याज का पेस्ट डाला था इसमें मैं लैसुन प्याज का पेस्ट नहीं डाल रही हूं जो लोग रेसन प्याज नहीं खाते हैं तो वो ना ही डाले, डालना चाहे तो डाल सकते हैं, लेकिन बिना डाले भी यह बहुत ही पेस्टी बनते हैं अब यह देखिए, सारे मसाले अच्छे से मिल गए हैं, इसे चाहे तो आप थोड़ा सा पतला कर सकते हैं, बेशन का रहता है तो थोड़ा पतला, लेकिन दाल का बना रहे हैं, तो ज्यादा पतला ना करिएगा, अब इस प्रकार से पत्तों को बिछाईएगा, कोई बड़ी सी यह है कि तेल ज्यादा नहीं लगेगा, पहली बात तो, क्योंकि आजकर लोग आयल खाना कम पसंद करते हैं, लेकिन अगर आपको थोड़ी सी दिक्कत हो रही है, तो थोड़ा साफ इसे पतला कर दीजेगा, फिर से एक पत्ता लेंगे, पहले इस साइट पत्ता बिछाए थ अब इसे बिछा दीजेगा, और आपको दाल यानि बेसन जो भी लगा रहा है, उसको जिधर लाइनिंग है ना, उसी साइट लगाना है, इस बात का ध्यान रखिएगा, और पत्ते एकदम फ्रश होने चाहिए, कोसिस करें कि अगर आपको छोटे पत्ते मिल जाते हैं, तो उससे तो definitely आपके जोहां गले में खराश नहीं आएगी, लेकिन अगर बड़े भी मिलते हैं, तो उसमें इस प्रकार से इसकी मोटी रंडी को निकालना होगा, अब एक बार में कम से कम 5 या 6 पत्ते जरूर बिछाईएगा, और अच्छे से बेसन या दाल जो भी आप लगा रही हैं उसे लगाईएगा, तभी ये पकोड़े खाने में अच्छे लगते हैं, इसे कैसे बिछाना है, कैसे इस पर दाल स्प्रेट करनी है, मैं पूरा तरीका आपको बता रही हूँ, साइट से इस प्रकार से मोट दीजेगा और हलका सा दाल लगा दीजेगा, अब अब आपको जैसा रोल पसंद है, पतला या चोड़ा, आप उस प्रकार से पकोड़े बना लिजेगा, और इस प्रकार से उपर भी थोड़ी थोड़ी दाल लगाते जाईएगा, इसमें दाल या बेशन तो लगता ही है, वैसे भी ये सीजन में बनता रोज तो बनता नहीं, तो जब भी बनाईए, अच्छे से बनाईए, बहुत से लोग इसी डर से नहीं बनाते हैं, कि इसमें इतनी महिनत भी लगती है, और बनाओ, और क्या कहते हैं, फिर गले में खराश होने लगती, लेकिन अगर इस प्रकार से आप बनाएंगे, तो गले में खराश नहीं होग लेकिन हाँ, खटाई डालना बिल्कुल भी न भूलिएगा, और इसकी मोटी डंडी निकालना, ये दोनों चीज़ आप ध्यान में रखिएगा, और ये देखें फ्रेंट्स, इस बार मैं थोड़ा चोड़ा रोल बना रही हूँ, दाल अच्छे से लगा दी है, जैसे मैं इ तो आपको कौन सा तरीका पसंद है, वो मुझे बताईएगा जरूर, और किस किस को ये अरभी के पत्तों का पकोड़ा पसंद है, कमेंट्स बाक्स में जरूर लिखकर बताईएगा, इसे सेड़ा भी बोलते हैं, आप क्या क्या बोला जाता है, बताईएगा, उपर से भी अ आगे पीछे इस प्रकार से, तो ये अच्छे से कटेगा, अगर आप एक बार में करेंगे तो ये फैल जाएगा, कटेगा नहीं, तो काटने का विशेज ध्यान रखियेगा, इस प्रकार से आप बनाएगे, तो आपको पता ही नहीं चलेगा कि कितनी जल्दी पकोड़े बन कर तायार हो गए हैं, और इसे आप चटनी से तो खाते ही खाते हैं, लेकिन एक बार मेरे कहने से इसे आप चावल के साथ जरूर खाईएगा, मेरी मम्मी को ये बहुत पसंद था और वो चावल से खाती थी, तो मैंने उन्हीं की देखा देखी, चावल से खाना शुरू किय सच में बहुत अच्छा लगता है, अब जिन लोगों को आयल बिल्कुल भी नहीं खाना है, तो वो खाली इस टीम करके भी खा सकते हैं, ये देखिए, चोड़े, पतले दोनों तरीके से मैं बना चुकी हूँ, अब इसे इस टीम कर रही हूँ, इसके पहले मैंने जो बनाया तो उसे अपनाएं, पानी जब अच्छे से गरम होने लगे तब इसे रखिएगा और तस मिनट तक, अच्छे से पक गए हैं, अब इसे आप अगर नहीं तलना चाहते हैं, तो जैसे हम लोग ढूपला और नहीं फ्राई करते हैं, उसी प्रकार से आप इसे फ्राई करके भी दिखा सकते हैं, अब इस प्रकार से आप बनाएंगे तो देखे तेल भी बहुत नहीं लगेगा, इतने से ही तेल में आपके सारे पकोड़े तलकर तयार हो जाएंगे, तेल गरम हो चुका है, गैस की फ्लेम को आप लो टू मीडियम ही रखिएगा, अब यहां पर एक बात चाहूंगी, इसे आप खुला भी मतलब बिना ढखे भी बना सकती है, लेकिन मैं ढखकर जरूर बनाऊंगी, उसका कारण यह है कि यह काफी मोटे होते हैं, अगर माल लिजे इस टीम करने में कहीं भी थोड़ी सी भी दाल पकने में कसर रहे गई हो, तो वो इस तरीके से तो फ्रेंट्स, मेरी इस टिप्स और ट्रिक्स के जरिए आप भी यह अरबी के पत्तों के पकोड़े यानि सेड़ा बनाईए, खाईए, फिर मुझे कमेंट्स करके बताईए कि आपको मेरी रिसीपी कैसी लगी, यकीन मानिये, गले में बिल्कुल भी खराश नहीं होगी, इस चीज की तो मैं गारंटी देती हूँ, तो फ्रेंट्स, सच में अगर आपको मेरी रिसीपी स्थोड़ी बहुत भी पसंद आती हैं, तो अपने फ्रेंट्स में, रिलेटिज में, ज्यादा से ज्यादा लोगों में इसे शेयर करिए, लाइक करिए, और ये देखें फ्रेंट्स, कितने करारे करारे, पकोड़े बनकर तयार हो गए, मैं आपको एक तोड़ कर दिखा रही उसाइट से, बहुती क्रिस्पी बने हैं, और ये देखें, बिना मौसम के आम की चटनी मैंने बनाई है, वो भी कच्चे आम की, तो इसकी भी रेसीपी मैंने अपने चैनल पर दे रखी है, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंसन कर दूँगी, तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स रेसीपी के साथ, तब तक के लिए, थैंक यू, इंजॉय करिए आप लोग भी,